कि नमस्कार दोस्तों कि यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत हैं तो दोस्तों अपने जिस सीरीज की बात कर रहे थे जिस विशे पर चर्चा कर रहे थे वो विशे था मारवाड के राठोड राजाओं के बारे में अपने चर्चा कर ले थे यानि मारवाड के जो राठोड वस था उसके बारे में चर्चा कर ले थे और हमने एसी लेक्चरों के दोरान बात कर ली थी जस्वन सिंग राठोड मारवाड का सासक बन गिया था कि जस्वन स्ग राठोट का राजय विसेख कब हुआ या उनका जो कारेकाल है जस्वन सिंग राठोट का वो कारेकाल क्या रा़? जसावन सिंग लाठोट का जो कारेकाल था, वो कारेकाल थाGB Pixel 628-78-2029 से ले के 1628-20 तक या जस्वंद सिंह रैतोड का कारेकाल था और हमने ये भी चर्चा कर लिए ती कि जस्षी राजेवी से करवा दिया जाता है तो सांजा इसे कहा ले जाते हैं सांजा इसे ले जाते हैं जमरूद यानि अफगानिस्तान अभियान पर ले जाते हैं और वहां से जब वापस आते हैं तो जोदपुर आते हैं और जोदपुर में मारवार के जो राठोड सरदार थी उन्हो तो यहां सानजा पहला युद्ध भी देखे लिया जिसमें जस्वन सिंग दाराशिकों की तरफ से लड़ा और उन्हें ओरंग जेव से हारना पड़ा कुछ एसे कारण नहें उन कारणों की बड़े डिटेल से हमने पिछले लेक्षर में चर्चा कर ली और उसके बाद में वहाँ से आरने के बाद में ये जब जोदपुर जाता है तो इसकी एक राड़ी जस्वन दे जो दुरग के फाटक है बंद करवा देती है और सत्ती होने की त्यारी करती है और जेब जब ब्राजेब इसे एक समारों मना रहा है तो वहाँ जस्वन सिंग राठोड को भी बुलाया जा रहा है और वहीं इसकी मनसबदारी में बाल कर दी जा रही है वहीं इसे उपहर भी दिये जा रहे है और उसके बाद में एक और युद हमने चर्चा की खजुआ का जो युद हुआ 1669 में सास हुजा औरंग जेब और उस खजुआ के युद में भी जस्वन सिंग राठोड जो थे वो वहाँ औरंग जेब की सेना में गे लेकिन 4 जनवरी एक दिन पहले ही मतिरातरी को 10,000 सेनिकों के साथ जस्वन सिंग राठोड ने औरंग जेब की सेना पर अटेक कर दिया और वहाँ से मारवार की तरफ निकल आया यहां तक पिछले लेक्षर में बात की और आज के इस वेडियो या आज के इस लेक्षर में अपने जुचर्चा करने वाले हैं मोटा मोटा रूप से मैं आपको बता दूँ कि जैसे ही वहाँ से मारवार आते हैं तो मारवार के बाद ओरंग जेब और जो जस्वन सिंग राठोड थे मारवार के साथ है कि अजोदपूर के साथ है इनमें मनमुटा पैदा हो गया था और उसके बाद में क्या होगा इस मनमुटाओ को कौन फाइनली कंप्लीट करेगा या इनमें मदेस्ता कौन कंप्लीट करेगा या मदेस्ता कौन स्मापत करेगा इसके बाद में अब ये देखेंगे कि जस्वन सिंग राठोड ओरंग जेब की सेवा में चला जाएगा यानि मुगल दर्बार में चला जाएगा तो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो देखें क्या हुआ कि हमने ये पड़ लिया था कि खजुआ के युद से जस्वन सिंग राठोड का आगे जस्वन सिंग राठोड आगे मारवाड यानि एक बार औरंग जेब का जो है और जस्वन सिंग राठोड को लेकर क्या हो गया और इसे भीच एक युद और देखने को मिलता है सांजा के बेटों में उत्रा दिकार को लेकर लगबग ये ते हो गया धर्मत के युद के बाद ये ते हो गया कि दिली का जो मुगल बादसा बनने वाड़ा है वो कौन बनने वाड़ा है दिली का मुगल बात्सा ये ते हो गया ओरंग जेव बनने वाड़ा है लेकिन फिर भी अभी वेट किया जा रहा है एक बार तो राजेव इसे करवा लिया लेकिन फिर भी वेट किया जा रहा है कि उत्रा दिकारी दारा सिको को गोशित किया है और दारा सिको को अंतिम रूप स आप यहां ओरंग जेब दोराई के युद में प्राजित करनी वाला है कौन से युद में कौन सा युद हुआ दोराई का युद कौन सा युद हुआ दोराई का युद दोराई का युद कब हो रहा है 1669 इस्वी में दोस्तो राजस्तान एक्जाम की दरस्टी से ये युद भी important हो जाता है दोराई का युद कब हो रहा है 1669 इस्वे में किन के मद्दे हो रहा है ओरंग जेब और दारा सिको के मद्दे हो रहा है ओरंग जेब और दारा सिको के मद्दे ये युद हो रहा है ठीक है अपेल 1669 में ये युद हुआ ओरंग जेब और दारा सिकों के मद्दे युद हुआ अब अपने बात करें कि क्या जस्वन सिंग राठोर वापस दारा सिकों के पास चला गया या दारा सिकों की सेना में चला गया या इस युद में उसने कौन से मुगल की साहिता की क्या ओरंगजेब की तरफ से लड़ा क्या दारा सिकों की तरफ से लड़ा तो देखिएगा अगर ख्यातों की बात की जाए तो ख्यातों में ये मिलता है कि दारा सिको इस युद से लडने से पहले जस्वन सिंग राठोड को एक पत्तर लिखते हैं कि मेरी साहिता कीजिए और लेकिन जस्वन सिंग राठोड ने जवाब क्या दिया इसने कहा कि आप युद को आर सुके हो लगबगते है औरंग जेब मुगल बात्सा मनेंगे और मैं तो एक बात्सा का सेवक हूँ यह आप सुकर मनाईे कि मैं औरंग जेब की सेना में आपके took क्लाब नहीं लड़ रहा यह सुकर मनाईे तो यहां से यह डिकलेर हो जाता है कि ना तो उसने औरंग जेब की सेना में गया इस यूद में ना इस दाराशिकों की सेना में गया दिया रखना दोस्तो राजबुत कपी सारे राजबुत है इस यूद में जैसे अमेर का सा सक है मिर्जा राजा जे सिंग आमेर का सासक है मिर्जा राजा जे सिंग ओरंग जेब किस तरब से लड़ रहा है लेकिन जस्वन सिंग ने यहां भाग नहीं लिया और इस युद के प्रिणाम के बारे में बात करें कि क्या प्रिणाम हुआ तो इस युद में finally कौन जीत जाता है ओरंग जेब की विजे हो जाती है इस युद में और ओरंग जेब क्या करता है दारा सिकों को गिरबतार करके बंदी बना लेता है अब यहां से एक फैक्ट आपको मिलने वाड़ा है यहां से एक क्वेस्टन भी पुछा गया है कि ओरंग जेब ने अपने बाई दारा सिकों को दोराई के युद में प्राजित करने के बाद राजस्तान के कौन से किले में केद किया तो बहुत इंपोर्टेट है बहुत बड़ा क्वेस्टन है यह पुछा भी जा चुका है कि ओरंग जेब ने दोराई के युद में दारा सिकों को प्राजित करने के बाद राजस्तान के कौन से किले में केद किया तो कौन से किले में केद किया अंगन बाडी के किले में कांकन बाडी के किले में कौन सा किला रहेगा कांकन बाडी का किला कौन सा किला है दोस्तों कांकन बाडी का किला द्यार रखिएगा कि ओरंग जेब ने दोराई के युद में प्राजित कर दिया दाराशिकों को अंतिम रूप से प्राजित कर दिया और बाद में बंदी बना लिया और बंदी बनाने के बाद में जो गिरपतार किया गया है वो क नह recruit पूचा जा सकता है कि कनकन माडी को इस्तिते दोस्तों उसे हो हरे कभुत्रों के लिए कों सा अभ्यारण इसलिए और यह वा तो कुंसा है उसका अभ्यार-ब्राध्यक right और ग्रश्टान की दूसरी बांग क्रियोजना है अलवर में है सरीष का अभ्यारने हरे कबूत्रों के लिए famous है और यहाँ इसी अभ्यारने में कांकर माडी का किला है और इस कांकर माडी के किले में दारास्को को केद करके रखा गया बाद में दारास्को को मार दिया गया औरंग जेब के दवारा औरंग जेब की सेवा में चले जाते हैं कुछ मन मुटाव कम हो जाता है औरंग जेब की सेवा में चले जाते हैं तो यहां क्वेस्टन क्या रहेगा क्वेस्टन यह रहेगा कि मुगल बादसा औरंग जेब और जस्वन सिंग राठोड के मद्दे तनाओ को किसने खतम किया मद तो वह है भ्यां जेट सी कौन से आमेर के साल है। मिर्जा राजा जेट सिंग है। इन्होंने मदेशटा स्तापित की है। जस्वन सिंग राठोड और अरंग्जेव के मदे। अगर आपसे क्वेस्टन दूसरी लेंग्वाज में हैं। तनाव खतम किया, वही बात आ रही है, तो किस ने किया है, मिर्जा राजाद जे सिंग ने, ठीक है, चले आगे, इतना क्लिय हुआ, अब देखिए ओरंग जेब की सेवा में जब जस्वन सिंग राटोर चला गया, तो क्या हुआ, तो ओरंग जेब ने जस्वन सिंग राटोर क कि यहां आ चुकी है अब औरंग जेब इसे बहुत सारे अभ्यानों में जम्रूद अपगानिस्तान काभी सारे अभ्यानों में रखेगा तो सबसे पहले में यहां बात करूँगा कि 1669 इस्वी में 1669 इस्वी में जस्वन सिंग राटोड को औरंग जेब ने क्या किया गुजरात का परबंदक न्युक्त कर दिया का बई गुजरात का परबंदक न्युक्त कर दिया का बई गुजरात का परबंदक दिया रखना आगरा का परबंदक इसे को न्युक्त करता है सांजा करता है औ तो ओरंग जेब गुजरात का प्रबंदग नियुक्त कर रहा है अब देखिए इसी समय क्या होता है कि दक्षिन के अंदर दक्षिन वारत में मराथा सासाक महाराज सिवाजी जो ओरंग जेब के कटर दुस्मन मन चुके हैं एक जोरदार तरीके से विद्रो चल रहा है ओरंग जेब की सबसे बड़ी समस्या इस समय महाराजा सिवाजी थे तो अब क्या होगा कि औरंग जेब क्या करेगा औरंग जेब अभ्यान बेजेगा दक्षिन वारत में मराथा को दबाने के लिए महाराजा सिवाजी के विद्रों को दबाने के लिए बहुत सारे अभ्यान बेज और जब औरंग जेव को यह सूचना मिलती है कि साहिस्ता खा, महाराजा, सिवाजी से बुरी तरह से प्राजीत हो चुका है तब क्या करेंगे जस्मन सिंग रातोड को औरंग जेव दक्षी न अभ्यान की तरफ बेजेंगे मराठा विद्रों को दबाने के लिए बेजेंगे साइस्ता खांकी साइता करने के लिए बेजेंगे कब बेजा बेजा जा रहा है कब बेजा तो ये द्यारखना 1663 इस्वी में 1663 इस्वी में इसे बेजा जा रहा है किसे जस्वन सिंग राठोड को कहा दक्षिन अभियान में बेजा जा रहा है दक्षिन अभियान में बेजा जा रहा है का बेजा जा जा रहा है दक्षिन अभियान में बेजा जा रहा है इसे किसलिए बेजा जा जा रहा है मराठा सासाक महाराज सिवाजी के विद्रों को दबाने के लिए बेजा जा रहा है दक्षिन अभियान में बेजा जा रहा है सिवाजी के विद्रों को दबाने के लिए और वहाँ पहले से मुगलों की सेना है किसके नेतरतम में पहले से साइस्ता खावा सेना पती है जो की प्राजित हो चुका है किसे महराजा सीवाजी से तो अब देखिए वहाँ जब जस्वन सिंग राठोड जाता है तो जस्वन सिंग राठोड के बारे में अलग-अलग या ख्याते या फिर कुछ विदेशी इत्यासकार ये कहते है विदेशी इत्यासकारों का सारा लें मनुची बलनियर तो वो क्या कहता है कि जस्वन सिंग राथोड ने वहाँ दक्षिन अभ्यान में सिवाद जी के साथ साथ गांट कर ली थी मिल गया था और अगर ख्यातों के बारे में बात करें तो ख्यातों में ऐसा नहीं का गया ख्यातों में ये का गया है कि जिस मारग में जिस मारग या जिस चोकी पर जस्वन सिंग राथोड बेठा था उस चोकी के मारग से सिवाद जी अपनी सेना लेके ही नहीं निकला वो पाड़ी मारग से गया और उसने कुणे को वापस जित लिया तो ये भी बात मिलती है लेकिन क्या हुआ कि जब जस्वन सिंग राटोड को या सबलता नहीं मिली तो ओरंग जेब ने क्या किया ओरंग जेब ने इसे कहां बेज दिया वहां से बुला लिया वापास और इसे काम बेज दिया जमरूद अफगानिस्तान के अभियान पर बेज दिया जमरूद अफगानिस्तान बेज दिया और कब बेज दिया जमरूद अफगानिस्तान जमरूद अफगानिस्तान कब बेजा गया तो 163 तर में द्यारक ना दोस्तो जस्वन सिंग के जीवन का अंतिम अभियान कोण सा था कोण सा अभियान है जमरूद अभियान कोण सा अभियान जमरूद अफगानिस्तान में बढ़ता है वहां बेज दिया जमरूद अफगानिस्तान कब बेजा 1603 में बेज दिया और वहीं 5 या 7 साल देगा और उसके बाद में क्या होगा कि 22 नुवंबर 1668 को मृत्यू हो जाती है किसकी जस्वन सिंग की दोस्तो 22 नुवंबर 1668 को जस्वन सिंग की क्या हो जाती है मृत्यू हो जाती है अब मरती हो गई जस्वन सिंग राठोड की तो अब एक बार अपने एक्जाम की दरस्टी से कुछ इसके निर्वान कारे या कुछ इसके साहितेकार है तो कुछ इसकी किताबे बढ़ते हैं और कुछ इसके निर्वान कारें के बारे में बात करते हैं एक्जाम की दरस्टी से जो important point है किई बार वहाँ सी कोई सिना आ जाता है तो उस संद्र में बात करें तो सबसे पहले अगर बात की जाए तो ये एक अच्छा साहितेकार था तो इसने काफी सारे गरंथ भी लिखे हैं तो सबसे पहले जो सबसे most important जो गरंथ है जस्वन सिंग का या एक दो बार एक्जामों में पुछा गया है वो है बासा बुसन कौन सा गरंथ है बासा बुसन गरंथ कौन सा गरंथ बासा बुसन किसके दवारा लिखा गया है जस्वन सिंग राटोड के दवारा लिखा गया है उसके बाद अप्रोक सिदान्थ अप्रोक्स सिदान्थ अप्रोक्स सिदान्थ भी लिखा गया है इसके दोरा अप्रोक्स सिदान्थ और अप्रोक्स सिदान्थ के बाद में अगर बात करें तो सिदान्थ सार कौन सा गरांथ सिदान्थ सार दोस्तो सिदान्थ सार भी इसके दवारा लिखा गया है सिदान्थ सार के अलावा अगर बात करें तो सिदान्थ बोध सिदान्थ बोध भी किन के दवारा जस्वन सिंह राठोड के दवारा लिखा गया है सिदान्थ बोध के बाद में अगर बात की जाए तो आनंद विलास बहुत इंपोर्टेंट गरंत आएगा आनंद विलास आनंद विलास किसके दवारा लिखा गया है आनंद विलास लिखा गया जस्वन सिंह राठोड के दवारा आनंद विलास के बाद में परबोध चंद्रोदे परबोध चंद्रोदे किसके दवारा लिखा गया है दोस्तों पर बहुत संद्रोदे और इसके बाद अनुबहु परकास यह गरंत लिखे गए हैं जस्वन सिंगर आठोड के दवारा ठीक है तो सबसे इंपोर्टेंट की बात करें तो बासा बुसन गरंत जो है वह इंपोर्टेंट है इसके बाद अगर बात करें आनंद करें इन गरंतों के अलावा अगर बात करें तो इसके दरबारी कवियों के बारे में बात करें कि इसके दरबारी कवी कौन-कौन से थे जस्वन सिंगर आठोड के दरबार में कौन से कवी थे तो एक नमबर बाद मोस्ट इंपोर्टेंट बाद चानते होंगे आप मुनोत न नैंसी के बारे में बात करें तो बहुत सारी फेमस किताबें इनके दवारा लिखी गई एक तो नैंसीरी ख्यात इनके दवारा लिखी गई एक मारवाड रा प्रगनारी विगत इनके दवारा लिखी गई कौन-कौन सी बुके है मैं यहालिक देता हूँ नैनसीरी ख्यात किसके दवारा लिखी गई है नैनसीरी ख्यात मुनोद नैनसी दवारा नाम से पता सल रहा है और important grant मारवाड राप परगनारी विगत कौन सा है मारवाड राप परगनारी विगत किसके दवारा लिखा गया मारवाड राप परगनारी विगत किसके दवारा लिखा गया तो नैनसी के दवारा ही लिखा गया यह दिवान भी रह रहे थी और कौन सी बासा में यह grant लिखे गए यह द्यारक लेना कि मुनोद नैनसी किस राजस्तानी साहितिक रूप में किस सेली में ये लिखते थे कौन सा साहितिक रूप इनके गरंतों का है तो डिंगल बासा दिया रखना डिंगल में हे का प्रयोग नहीं किया जाता अब मुनोत नैंसी कौन सी जाती के है तो ये बढिये हैं दिया रखना बढ़िये उनौतनेंसी और ऐसे इत्याजकार हैं जिन्होंने राजस्तान में जन्गन्ना का अगरज का जाता है क्योंकि जनसंक्या इनकी किताबों में महारवाड की उस समय जनसंक्या के बारे में भी बताया गया है और बाद में क्या होता है एंड इनका अच्छा नहीं होता दोस्तों प्रारम भी बहुत बढ़िया लेकिर एंड इनका अच्छा नहीं है क्योंकि इन पर अंतिम सम्मे में गबन का आरोप लग जाता है गबन यानि गोटाले का आरोप दिवान थे गोटाले का आरोप लग गया और उसके बाद में जस्वन सिंह राटोर्ट ने केड में डाल दिया जेल में डाल दिया और वही रहते हुए इनकी क्या होगी मृती होगी प्रतिष्टित वेक्ति और बाद में इने आतमत्या करनी पड़ी जेल में इन्होंने क्या कर ली थी आतमत्या कर ली थी गबन के आरोप में तो ये नैंसी है नैंसी के अलावा अगर बात करें कुछ अने साहितेकारों की बात करें इसके अलावा और भी साहितेकार थे तो वो कौन-कौन से साहितेकार है तो सबसे पहले मैं या लिखता है जो बनारसी दास कौन सा है बनारसी दास बनारसी दास ये भी एक इनका साहितेगार है इसके बाद में दलपती मिसर है दलपती मिसर ये भी साहितेगार है दलपती मिसर के बाद सूरती मिसर कौन से है सूरती मिसर ये इंपोर्टेंट है सूरत गुरू है जस्वन सिंग राठोड के कावे गुरू कोण है सूरती मिस्सर है जस्वन सिंग राठोड के कावे गुरू कोण है दोस्तों सूरती मिस्सर है तो ये तो बात होगी साहितेगारों की कि नैंसी है नैंसी के अलावा बनारसी दास है दलपती मिस्सर है और उसके कौन कौन से निर्मान करें इन्होंने की ज्यादा तो कुछ नहीं है लेकिन फिर भी कचेरी बवन का उलेक मिलता है कि इन्होंने कचेरी बवन का निर्मान करवाया था कचेरी बवन का निर्मान का करवाया इन्होंने तो कचेरी बवन का निर्मान इन्होंने करवाया आगरा मे क्योंकि जादा समय आग्रा में ही वेतित हुआ तो कचेरी बहुन का निर्मान आग्रा में गरुआया था और इसके अलावा अगर बात करें जस्वंत पूरा कस्वा भी बसाया इन्होंने जस्वंत पूरा कस्वा का मसाया है तो इन्होंने बसाया है औरंगाबाद महारास्टर में औरंगाबाद महारास्टर के अंदर जस्वंत पूरा कस्वा बसाया है इसके लवा इन्होंने एक तलाब भी बढ़ाया था रातानाडा तलाब जोदपुर में बढ़ा हुआ है और जिसे वर्तमान में क्या का जाता है राता नाडा तलाब है राता नाडा क्या है तलाब तलाब है और जिसे वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है राता नाडा तलाब को तो वर्तमान में इसे कहा जाता है कल्यान सागर जी का तलाब क्या बोलते है कल्यान सागर जी का तला ध्यारकना राता नाड़ा एयरपोर्ट हुआईद वी जौदफूर में इसके बाद इनकी एक राणी के बारे में चर्चा करें अती रंग दे इनकी अगर आने की अती रंग दे और अती रंग ने दे ने जान सागर तालाब का निर्मान करवाया दोस्तो जान सागर तालाब का निर्मान करवाया जिसे वरतमान में क्या का जाता है वरतमान में का जाता है सेखावत जी का तालाब वरतमान में क्या बोलते हैं सेखावत जी का तलाब बोलते हैं दोस्तो तो अब अपने बात करें नेक्स्ट कि अब ये तो हो गया और अब मारवार के मारवार जो है यहां उत्रा धिकारी नहीं है एक बार यहां नहीं संतान मरती हुई है लेकिन बाद में पुत्रों की क्या होगी प्राप्ति होगी इसकी मर्तियों के बाद इनकी राणियों के दो पुतर होंगे लेकिन इससे पहले जब जस्वन सिंग की मर्ति हुई तो ओरंग जेप का मारवार को लेकर क्या रवया हुआ ओरंग जेप ने मारवार को क्या खालसा गोसित कर दिया और किसे उत्रा अधिकारी गोसित कर दिया तो इन सारी बातों के बारे में कल बात करेंगे नेक्स लेक्सर में बात करेंगे दोस्तो लाइक, कमेंट, सेर और सब्सक्राइब जरूर कर दिया करो धन्यवाद